गुरुकुल की इस व्याख्यानमाला में आप सब लोगों का स्वागत है। मैं doctor Pankaj Kumar Mishra Saint Stephen's College में एसोसिएट प्रोफेसर हूं और आप लोगों के सामने Sanskrit भाषा विज्ञान की एक सुदीर्घ श्रृंखला लेकर के उपस्थित हूं। भाषा विज्ञान के इस क्रम में हम लोग ध्वनि परिवर्तन को समझ रहे हैं और इन्हीं ध्वनि परिवर्तनों से ध्वनि परिवर्तन के कारण क्या है, क्यों हमारी ध्वनियां परिवर्तित होती है, बोलते समय अलग अलग व्यक्ति क्यों विभिन्न प्रकार के उच्चारण करते हैं, इसी के ऊपर मैं विमर्श कर रहे हैं। तदनुसार भाषा वैज्ञानिकों ने जिस प्रकार की चर्चा हमारे सामने की थी, हम उसको आपके सामने लेकर के आ रहे हैं। और जैसा कि हम लोग जानते हैं कि इसके जो स्थूल कारण है वो दो माने गए, पहला कारण अकारण और उसके बाद बाह्य कारण। और बाह्य कारण के ऊपर में अपना विमर्श चल रहा था और उन्हीं बाह्य कारण के विमर्श के साथ साथ हम लोगों ने अन्य भाषाओं का किस प्रकार प्रभाव पड़ता है आ, हमारे Sanskrit आ, हमारी ध्वनियों के ऊपर, हम इसकी चर्चा कर रहे थे। मित्रों, तदनुसार उसके बाद जो एक आखिरी बिंदु अपना शेष है वह है सादृश्य। सादृश्य समानता। कई कई बार हम भ्रमवश दो चार शब्दों की समानता को लेकर के हम कई ऐसे ध्वनि प्रस्तुत कर देते हैं भिन्न शब्द में और तदनुसार उसे गढ़ लेते हैं। हम विचार करें, विमर्श करें उस पर। एक शब्द है द्वादश। द्वादश जैसा कि आप लोग सभी जानते हैं बारह के लिए प्रयोग होता है Sanskrit में, और वहां द्वौ शब्द है जिसका कि द्वा होकर के द्वादश बनता है। लेकिन जो ग्यारह है उसे ग्यारह को एकदश होना चाहिए। ग्यारह शब्द के लिए Sanskrit में जैसे दो दश हुआ द्वादश हुआ तो यहां पर एक दश होना चाहिए, लेकिन मानो सादृश्य के कारण हम वहां पर एकादश शब्द का प्रयोग कर लेते हैं और तदनुसार वह आज परंपरा में भी भले ही वैयाकरण इसकी सिद्धि कर दे कि एकादश सही है, लेकिन भाषा वैज्ञानिक इसे कहते हैं कि यह समानता के आधार पर इस शब्द का निर्माण है। दूसरी ओर एक और शब्द हम लोग लेते हैं पैंतालीस। पैंतालीस में स्पष्ट आपको दिखेगा कि पंच जो अनुनासिक है वो अनुनासिक आपको क्लियर आपको दिख रहा है वहां पर कि पंच का, तो वहां पंचा जो है ना पंच चालीस, तो इस तरह से पैंतालीस शब्द बनते हैं। और लग रहा है कि संभव भाषा विज्ञान की दृष्टि से घिसने पिटने के कारण ये पंचालीस जो है ये पैंतालीस बन गया। लेकिन दूसरी ओर देखें, होना चाहिए सप्तचालीस।
और सप्त में कहीं भी नेजलिंग साउंड, कहीं भी अनुनासिक अनुनासिक नहीं है, लेकिन पुनरपि वहां पर शब्द बन गया सैंतालीस, पैंतालीस, सैंतालीस, समानता के आधार पर। और भी कई ऐसे शब्द आप पाएंगे, मतलब कई ऐसे जो नामकरण भी हम अपने घर में करते हैं तो केवल <clears throat> सिबलिंग्स में नाम की समानता हो, इसीलिए उन शब्द के की ध्वनियों को हम विड्रॉ कर लेते हैं, चाहे भले ही वहां पर लिंगात्मक भेद हो या ना हो, चाहे वहां पर अब अब छोटा सा उदाहरण लीजिए, अब जो सरोज शब्द है या पंकज शब्द है वो Sanskrit के दृष्टि से यह यद्यपि पंकज शब्द नपुंसक लिंग है, लेकिन आम दृष्टि से चलो वो मनुपुरुष का नाम होता है, लेकिन हम समानता की दृष्टि से कमलवाची अर्थ रखने की दृष्टि से वो भी नामकरण चला लेते हैं। खैर, सादृश्य के कारण ध्वनि परिवर्तन है। इसके साथ साथ हमने एक यह भी आपके सामने प्रस्तुत किया था जहां पर जो छंद निर्माण है कि जब हम छंद बनाते हैं, कविता लिखते हैं, तो कविता लिखने के सामने में छंद पूर्ति हो, इस कारण भी हम ध्वनि को तोड़ देते हैं, ध्वनि को बिगाड़ देते हैं। जैसे संसार शब्द है, संसार, लेकिन अगर उसको गाना में हमें उसे राग ताल में अनुबद्ध करना हो, आबद्ध करना हो, तो वो संसार शब्द संसार बन जाता है। यानी ना की क्लियर विजिबिलिटी है वहां पर, हम उस ना को क्लियर हम सुन सकते हैं, संसार। इसी तरह जो गायत्री मंत्र है, कई बार हमने चर्चा की है भूर्भुव स्वः का, जो ओम भूर्भुव स्वः, इसके बाद हमारा गायत्री मंत्र प्रारंभ होता है, तत्सवितुर्वरेण्यम भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। हम आप सभी जानते हैं कि गायत्री मंत्र में जो है वो 24 वर्ण है, लेकिन अगर आप तत्सवितुर्वरेण्यम से धियो यो नः प्रचोदयात् तक का उच्चारण करेंगे तो उसमें आपको तैंतीस वर्ण, ट्वेंटी थ्री यानी 23 वर्ण आपको सुनाई पड़ेंगे, दिखाई पड़ेंगे। तो उसको साम्य, उसको पूरा करने के लिए आप पाएंगे कि तत्सवितुर जो वरेण्यम शब्द है उसको वरेण्यम उच्चारण किया जाता है, यानी जो ना आधा है उस ना में ह्रस्व ई की मात्रा लगा करके वरेण्यम हम इसकी देखते हैं। मित्रों, यहां विशेष रूप से हम क्या चर्चा कर रहे हैं, भाषा वैज्ञानिक हम अप्रोच लेकर चल रहे हैं कि किस प्रकार किस ध्वनि में कैसे परिवर्तन होता है। तो ये जो छंद पूर्ति है, जो मैंने साहित्यिक प्रभाव किया, और इससे पहले भी हमने कहा है कि भाई अगर क्लियर निर्देश है साहित्यकारों को, कविता लिखने वालों को, कि अगर आपको अंतिम वर्ण जो है अगर वो ह्रस्व है तो उसे आप दीर्घ समझ लीजिए, उसे अगर लघु है तो उसे आप गुरु समझ लीजिए। कई जगह ऐसे जाएंगे। यही नहीं, पुनः पुनः मैं उच्चारण देता हूं, मैं उदाहरण देता हूं, जो महाकवि भर्तृहरि ने नीति शतकम और वैराग्य शतकम में एक पद्य का निर्माण किया है, याम चिंतयामि सततम मयि सा विरक्ता, उसकी अगर आखिरी पंक्ति आप आकर के देखें, धिक्ताम च तम च मदनम च इमाम च माम च, तो उस पंक्ति में आप जाकर के देखेंगे कि Sanskrit का सामान्य नियम है कि दो स्वर के बीच में संधि हो जाती है।
लेकिन इस पद्य की आखिरी पंक्ति में ई जो क्लियर आपको सुनाई पड़ेगा कि धिक्ताम च तम च मदनम च इमाम च, यानी मदनम च के बाद जो ई है वो चेमाम होना चाहिए था, लेकिन वहां पर एक ध्वनि को प्रिजर्व किया जा रहा है, एक ध्वनि को क्लैरिटी के क्लैरिटी के साथ हम उसे सुन पाते हैं, देख पाते हैं और तदनुसार वो ध्वनि वहां पर सुरक्षित होती है, अन्यथा वो ध्वनि बदल जाती। तो इस प्रकार से कई ऐसे जो मैंने कहा साहित्यिक प्रयोग होते हैं जहां पर कुछ ध्वनि उत्पन्न किए जाते हैं, कहीं कुछ ध्वनि जो है वहां पर बंद किए जाते हैं। तो इस प्रकार से यह जो बाह्य कारण होते हैं कुछ, उन कारणों का प्रभाव भी हमारी ध्वनियों के ऊपर पड़ता है और ध्वनि परिवर्तित होकर के शब्द एक नया रूप, नूतन रूप ग्रहण कर लेता है। कभी-कभी तो शब्द अपने अर्थ को अक्षुण्ण रखता है, किसी भी प्रकार अर्थ में परिवर्तन नहीं होता, लेकिन धीरे-धीरे प्रदेश विशेष के प्रभाव के कारण उनके अर्थों में भी परिवर्तन होता चला जाता है। मित्रों, इसके बाद जो आज एक और मैं नया विषय आप लोगों के सामने रख रहा हूं, उसमें इसी को आगे बढ़ाते हुए कि इन ध्वनि परिवर्तन के प्रकार के ऊपर भी चर्चा की जाती है। यद्यपि जो मैंने ध्वनि परिवर्तन के कारण की आपके सामने चर्चा की, वे कारण वस्तुतः इन प्रकारों के अंतर्गत ही है और तदनुसार ये दो प्रकार के ध्वनि परिवर्तन के प्रकार दो होते हैं, एक है अकारण और दूसरा है सकारण। अब जरा इसको जाने, अकारण और सकारण को समझे। स्पष्ट है नाम से ही, अकारण अर्थात जिसका कोई कारण नहीं है, सकारण अर्थात जो कारण के साथ है। तो ऐसे कई परिवर्तन होते हैं, जैसा भी मैंने पीछे आपके सामने उदाहरण के रूप में प्रस्तुत किया था बाह्य में सादृश्य को लेकर के। अब अकारण जो है, जैसे द्वादश से एकादश बना या पैंतालीस से सैंतालीस बना, इसका कोई कारण नहीं है, ठीक है। मतलब इस अका, इसका जो एकादश क्यों हो रहा है या पैंतालीस का सैंतालीस क्यों हो रहा है, इसका कोई कारण नहीं है। ये अलग चीज है कि हमने ध्वनि परिवर्तन के कारणों में इसे जरूर कहा कि यह सादृश्य है, लेकिन भाषा वैज्ञानिक दृष्टि से या आप इसे ऐसा कहें कि व्याकरण की दृष्टि से यह शब्द ऐसा बन रहा है, तो उसके पीछे कोई कारण नहीं होते हैं। लेकिन कुछ कारण ऐसे हैं। अब उदाहरण के लिए देखिए कि जैसे शब्द है Sanskrit में दंडिना, तृतीया एक वचन का शब्द है। हालांकि भाषा वैज्ञानिकों ने उसे सादृश्य के आधार पर अग्निना कहा, लेकिन वहां पर कारण है कि अग्नि शब्द जो है, इकारांत शब्द जो है, वहां उसके बाद तृतीया विभक्ति का ट्रा टा प्रत्यय लगता है और तदनुसार पूरी प्रक्रिया है, पाणिनि ने प्रक्रिया दर्शाई है, उसका कारण बताया है और तब जाकर के ये अग्निना की सिद्धि होती है। तो क्या मतलब हुआ, यह सकारण है। तो इसी तरह से कई जो ध्वनि में परिवर्तन होते हैं वो अकारण परिवर्तन हो जाते हैं। जैसे मैंने उदाहरण दिया आपको कि जैसे ये जो स्वरलोप आदि होते हैं, मैंने स्वरूप का उदाहरण दिया, मैंने शाहबाद का उदाहरण दिया।
इसके कारण जो है कोई वैयाकरण की दृष्टि, व्याकरण की दृष्टि से कोई कारण नहीं है, लेकिन वहां चूंकि हम उन ध्वनि परिवर्तन के कारणों का अन्वेषण करते हैं तो कतिपय ऐसे कारण हमें बनाने पड़ते हैं जिसके ऊपर शास्त्रीय प्रभाव नहीं दिखता। जिसे स्वरूप में अगर वह ध्वनि का लोप हो रहा है तो वहां कोई शास्त्रीय कारण हमें नहीं दिखता। यह वस्तुतः सामाजिक कारण है, ये वस्तुतः हमारे अज्ञान है उसमें समाहित। हम उस शब्द को ग्रास्प नहीं कर पाते, हम उन शब्दों का सम्यक उच्चारण नहीं कर पाते, इसलिए परिवर्तन होता है। तो इसीलिए इस कारण से अकारण और सकारण की बात की। अन्यथा हम आप सभी जानते हैं कि ये संसार की जो सृष्टि ही जो है वो सकारण है, अकारण नहीं है। कोई भी कार्य बिना कारण के नहीं होता। यह सामान्य सिद्धांत है, चाहे वैशेषिक दर्शन की बात करें या सांख्य दर्शन की बात करें, यत यत कार्यम तत्तत् कारणम, यह सामान्य नियम मान करके चलिए, बिना किसी कारण के कार्य उत्पन्न होते ही नहीं। तो इसीलिए वो द्वादश हो या एकादश हो, पैंतालीस हो, सैंतालीस हो, दंडिना हो, अग्निना हो, ऐसे जो भी कोई ध्वनि परिवर्तन या ध्वनि साम्य हम देखते हैं, उनके नेपथ्य में भी कारण कोई ना कोई है ही। लेकिन जब भाषा वैज्ञानिक अकारण और सकारण की बात करते हैं तो वहां पर शास्त्रीय प्रमाण को लाने की कोशिश करते हैं, कोई एक अप्रोच निकालने की कोशिश करते हैं, कोई एक एक फैक्टर की बात करने की कोशिश करते हैं, तब जाकर के उन कारणों का अनुसंधान करके उनका कैटेगराइजेशन करते हैं, अकारण और सकारण। मित्रों, इसके साथ एक और बड़ा ही प्रमुख प्रश्न उत्पन्न होता है कि ये ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं टेंड्स टू, आप पाएंगे कि अगर समतल पे पानी हम रखते हैं तो उस पानी में, उस जल में आप बहाव नहीं देखेंगे, ठीक है। लेकिन यदि जल में किसी ओर आप बहाव देख रहे हैं तो उस ओर वो बहाव क्यों है? तो हम कहते हैं कि वहां वो जो दिशा है ना, वो थोड़ी सा वो छिछला है, वो स्लोपी है, इसलिए पानी उधर की ओर बह रहा है। तो पानी के बहाव की दिशा, इसी तरह से ध्वनि परिवर्तन की दिशा, कहां इमीडिएटली ध्वनि परिवर्तन की संभावनाएं दिखती है, मतलब जिसको कहते हैं ना प्रोन टू, तो ऐसा ऐसे कौन से स्थल हैं जहां पर ध्वनि परिवर्तन की संभावना हम पाते हैं। और ध्यान रखेंगे, ये जो ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं हैं, जो direction of phonetics phonetic changes है, it is not created by the western scholars. ये पाश्चात्य भाषा वैज्ञानिकों के द्वारा अनुसंधान किया गया नहीं है। यहां पर भी हम भारतीय भाषा शास्त्री को, भारतीय वैयाकरणों को पाते हैं, जिन्होंने पहले से ही इस पर पर्याप्त विमर्श कर रखा है। और तदनुसार भारतीय परंपरा में कई ऐसे नाम हैं, चाहे वो यास्क हो, पतंजलि हो, पाणिनि हो, वामन जयादित्य हो आदि हो।
उन सबने यथा काल यथा समय अपने अपने शास्त्रों में, अपने अपने चिंतन में इसकी ओर इशारा किया है। तो सबसे पहले हम उस सामान्य सिद्धांत को समझ लें। यास्क अपने निरुक्त में एक बहुत ही बढ़िया एक पूरे के पूरे एक चैप्टर में इसके ऊपर विमर्श करते हैं और विमर्श करते हुए वो इन दिशाओं का हमारे सामने आरोपण करते हैं। अब वो स्थल देखिए क्या क्या है। आदिशेष, आदि लोप। जब हम आदि शब्द की बात कर रहे हैं तो यहां आदि से तात्पर्य है किसी भी शब्द के प्रारंभ के वर्ण, और जब आदि लोप की बात कर रहे हैं तो इसी प्रकार यानी आदि शेष का मतलब बचा रह जाना, आदि लोप का मतलब विलुप्त हो जाना, गायब हो जाना। अंतलोप, उपधालोप। उपधालोप में जैसे मूल शब्द है राजन, लेकिन वही जब राजपुत्र शब्द प्रयोग करते हैं तो ना का लोप हो जाता है। उपधा परिवर्तन, किसी किसी जगह और उपधा परिवर्तित हो जाता है, दूसरा स्वरूप ग्रहण कर लेता है। वर्ण का लोप हो जाता है, अभी चर्चा की है। द्विवर्ण लोप, दो दो वर्णों का यदा कदा लोप हो होता है। आदि विपर्य, अर्थात प्रारंभ का परिवर्तित होके बाद वाला ले लेता है, बाद परिवर्तित होकर के प्रारंभ का ले लेता है। अंत विपर्य, आद्यंत विपर्य, अंतिम वर्ण परिवर्तन, वर्णागम, आदि वर्ण परिवर्तन आदि ऐसे कतिपय स्थलों का उल्लेख किया है जहां पर हमारे उच्चारण में ध्वनि परिवर्तन की संभावना बनती है। ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं इसी से तय होती है। पतंजलि ने बड़ा सुंदर इसे सूत्रबद्ध किया। यद्यपि यास्क की तरह उन्होंने विस्तृत सूची नहीं दी, लेकिन इन्होंने भी चार सविशेष स्थल देखेंगे, इन्होंने हमें हाईलाइट करके दिया है। अब देखिए क्या क्या है। वर्ण व्यत्ययापायोपजन विकारेश्वर्थ दर्शनात्। शब्द को तोड़ लेते हैं। वर्ण व्यत्यय, ठीक है, व्यत्यय का मतलब होता है विपर्यय, परिवर्तन। अभी पीछे परिवर्तन यास्क में आदि विपर्यय आदि शब्द पढ़ा था, तो ये विपर्यय, व्यत्यय का मतलब एक्सचेंज करना। फिर है अपाय, वर्ण व्यत्यय प्लस अपाय। अपाय का मतलब होता है नाश, वर्ण नाश, वर्ण लोप जिसे हम कहते हैं। फिर है वर्ण अपाय के बाद उपजन। उपजन को हम आगम कहते हैं। जो सामान्य भाषा में, जो भाषा वैज्ञानिक जिस शब्द का प्रयोग करते हैं वह है आगम, अर्थात किसी नए वर्ण का आ जाना। और फिर है विकार, अर्थात वर्ण विकार, यानी किसी वर्ण किसी अन्य वर्ण में परिवर्तित हो जाना। तो पतंजलि ने अपने महाभाष्य में इस चार की ओर हमारा ध्यान आकृष्ट किया है। इनको उदाहरण से समझें।
कृत कर्तनीय धातु है, जिसका अर्थ होता है टू कट, है ना। अब देखेंगे कृत शब्द बन गया तर्क, और तर्क में हम क्या करते हैं? काटते हैं। लोगों के सिद्धांत को हम अपने तर्क से समाधान देते हैं। तो कृत का जो यह है परिवर्तित हो गया और आप देखेंगे ये तर्क बन गया। इसी तरह शब्द है हिंस, हिंस, हिंस शब्द आप सभी जानते हैं, और इसको अगर बदल देते हैं, वर्ण व्यत्यय कर देते हैं, तो क्या शब्द बनता है? सिंह, लॉयन, है ना। हिंस को ही परिवर्तित कर दीजिए तो हिंस यानी हिंसा, टू किल, और सिंह वो है जो किलर है, तो ये बदल गया हिंस और सिंह, ये वर्ण व्यत्यय हो गया। ध्यान रखेंगे ये पानी, ये पतंजलि के द्वारा दिया गया उदाहरण है, और ऐसे कई सारे उदाहरण हैं जो हम लोग आपस में बना सकते हैं, हैं हम ध्यान उस पर नहीं देते। इसी तरह है वर्ण अपाय, वर्ण लोप जिसे कहते हैं, वर्ण ना, सॉरी वर्ण, हाँ लोप कहते हैं या वर्ण नाश जिसे कहते हैं। शब्द है हतः। अब देखें मूल शब्द है, मूल धातु है हन, अर्थात हन के ना को सुरक्षित रहना चाहिए था, लेकिन जब उसमें त प्रत्यय लगाते हैं तो उस ना का लोप हो जाता है और शब्द बन गया हतः। तो वर्ण का लोप हो गया, ना हलंत वाला वर्ण जो है इसका पूरी तरह से लोप हो गया। हंतः भी नहीं बना, अगर त प्रत्यय का त रख लेते और हन का ना रख लेते तो हंत बन सकता था, लेकिन नहीं, वहां पर ना का लोप हो रहा है और वह बन रहा है हतः। इसी प्रकार घ्नंति शब्द है, ठीक है। अब यह घ्नंति शब्द है, अब इसमें हन के ना का लोप हो रहा है, है ना। अब जरा देखें तो इस तरह से घ्नंति शब्द जो है बेसिकली ये वर्ण नाश कह लें या वर्ण लोप कह लें, इसके उदाहरण बनते हैं। वर्ण का आगम, लविता शब्द है लूय, अब इसमें लविता में व में जो है ई का आगम हो रहा है। और कई ऐसे आप लोग जो सेट और अनिट धातुएं हैं हमारे व्याकरण में, जो Sanskrit में जो सेट धातुएं हैं और अनिट धातुएं हैं, सेट धातुएं वहां है जिनमें सब में ई का आगम होता है। पठिष्यति, पठिति नहीं होता, पठति, लेकिन वहां जाकर के पठिष्यति बन जाता है, हर जगह पठितम बनता है। तो इसी तरह से वो सेट होने के कारण वहां पर ई का आगम होता है, तो वर्ण आगम हो जा रहा है। और वर्ण विकार अर्थात वही वर्ण दूसरे वर्ण में परिवर्तित हो जाना। अब हन है, ह का घ हो जाता है। अभी आपने देखा घ्नंति, ह हंती होना चाहिए था, लेकिन बहुवचन में जाके हनंती होना चाहिए था, लेकिन नहीं, वहां पर भाषा विज्ञान, भाषा वैज्ञानिक इसको इस रूप में देखते हैं कि ये यहां पर वर्ण विकार है और ह जो है वो घ में परिवर्तित होकर के घ्नंति का रूप ग्रहण करता है। तो इस प्रकार से ये पतंजलि का कथन है। इसके बाद जो वामन जयादित्य है, उन्होंने अपनी काशिका में यास्क का ही उदाहरण दिया है। यास्क ने यद्यपि पीछे बड़े लंबे चौड़े लगभग 12-15 स्थलों की चर्चा की है, उनमें से वामन जयादित्य पांच स्थल विशेष को चुनते हैं और देखेंगे कि वर्णागमो वर्ण विपर्ययश्च द्वौ चापरौ वर्ण विकार नाशौ धातोस्तदर्थातिशयेन योगस्तदुच्यते पंचविधम निरुक्तम। निरुक्त में ये पांच प्रकार के जो कह सकते हैं ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं बताई गई, इसका उल्लेख कर रहे हैं काशिका में वामन जयादित्य। और तदनुसार देखिए क्या है, वर्णागम। अभी हमने पढ़ा वर्णों का आगम, नया वर्ण आ जाना। वर्ण विपर्यय, वर्ण बदल जाते हैं, डुप्ली मतलब वर्ण आपस में अपने को एक्सचेंज कर लेते हैं। और बहुत सुंदर उदाहरण है, बार बार उदाहरण दिया है वाराणसी शब्द का। देखेंगे यहां पर भी वर्ण विपर्यय हो रहा है, बनारस, ये दो हो गए। फिर कह रहे हैं वर्ण विकार और वर्ण नाश। वर्ण विकार की भी चर्चा की, वर्ण अपनी जगह पे किसी नूतन वर्ण को ले लेता है, वह वर्ण बदल जाता है आपस में। फिर है वर्ण ना, फिर है वर्ण नाश, यानी वर्ण वहां पर नष्ट हो जाते हैं। तो इस प्रकार से हम पाते हैं कि ये आ, हमारे प्राचीन भाषा वैज्ञानिकों ने भी अत्यंत श्रम के साथ यथार्थ रूप में उन उन स्थलों का अन्वेषण किया जहां जहां पर हम ध्वनि के परिवर्तन की संभावना को पाते हैं। मित्रों, इन सारी जो चीजें थी जिस अकारण सकारण की बात कही थी, आप लोग बखूबी जो लिस्टिंग है इस लिस्ट के माध्यम से अपने से ड्रॉ कर सकते हैं कि जो आभ्यंतर कारण दिए गए और जो बाह्य कारण दिए गए थे ध्वनि परिवर्तन के, इसमें कौन से अकारण हो सकते हैं और कौन से सकारण हो सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए जब हमने आभ्यंतर पढ़ा था, जो प्रयत्न लाघव है वो आपको सकारण है। तो आदि ऐसे कई सारे कारण हैं जिनकी सूची आपके सामने उपलब्ध है। लेकिन आधुनिक भाषा वैज्ञानिक चिंतन में जो ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं तय की गई हैं, उनको यहां पर हमने जो भाषा वैज्ञानिकों की दृष्टि है, चौदह प्रकार की ये जो है ये स्थल हैं, चौदह कारण होते हैं, इनकी दिशाएं होती है जहां पर ध्वनि परिवर्तन देखे जाते हैं। समीकरण अर्थात एसिमिलेशन, समान शब्द हो जाना, विषमीकरण डिसिमिलेशन, आगम ऑगमेंट, आपने अभी आगम पढ़ा है, लोप एलिजन अर्थात वर्ण पूरी तरह से लुप्त हो जाते हैं, समक्षर लोप हैप्लोलॉजी, वर्ण विपर्यय मेटाथेसिस, महाप्राणीकरण, एस्पिरेशन, अल्प प्राणीकरण, डी एस्पिरेशन, घोषीकरण, वोकलाइजेशन, अघोषीकरण, डीवोकलाइजेशन, अननुनासिकीकरण, नेजलाइजेशन, ऊष्मीकरण, एसिबिलेशन, संधि कार्य, ज्वाइंटिंग एंड डिसज्वाइंटिंग, मात्रा भेद, ये मात्रा भेद छंद में जो देखा जाता है उनकी चर्चा। इन्हीं चौदह बिंदुओं का क्रमशः विश्लेषण मैं अब आप लोगों के सामने उपस्थित कर रहा हूं। और मित्रों ध्यान रखेंगे, परीक्षा की दृष्टि से जो ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं हैं वो ध्वनि परिवर्तन के कारण हैं, ये दोनों अत्यंत उपयोगी हैं। इसीलिए आप लोग, ये मैं हर परीक्षा की बात करता हूं, चाहे वो यूनिवर्सिटी एग्जामिनेशन हो या वो आपको यूपीएससी की परीक्षा हो, इन दोनों परीक्षाओं की दृष्टि से ध्वनि परिवर्तन की दिशाएं और ध्वनि परिवर्तन के कारणों का अन्वेषण, उनको समझना आवश्यक है। मित्रों, हमारा आज का यह व्याख्यान यहीं खत्म होता है। जो ये चौदह आपके सामने मैंने अभी प्रस्तावित किए हैं ध्वनि परिवर्तनों की दिशा को, इसकी व्याख्या हम अपने अगले व्याख्यान में करेंगे, उदाहरण सहित करेंगे। तब तक के लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद। एक आपसे बस यही प्रार्थना कि टिप्पणी अपना जरूर लिखें।